सर, Raj Thackeray उत्तर प्रदेश आने का ऐलान किए हैं, आप बोले हैं कि उत्तर प्रदेश में घुसने नहीं देंगे, ऐसा क्यों सर?
<laughs> ये सवाल अगर Raj Thackeray से पूछते तो ज़्यादा बढ़िया रहता। मराठी मानुस और उत्तर भारतीय के बीच में जो जहर फैलाने का काम किया उन्होंने किया है। और आज जो मुंबई है, ये मुंबई Raj Thackeray की नहीं है, ये मुंबई देश की कैपिटल है। यहाँ व्यापार होता था और मुंबई को मुंबई बनाने में देश के 80% मुंबई महाराष्ट्र के लोगों के अलावा 80% लोगों का योगदान है। और Raj Thackeray साहब ने बाहरी लोगों को, चाहे मजदूर हों, चाहे अब ज़्यादातर मजदूरी करने वाले लोग, विद्यार्थी हों, गाड़ी चलाने वाले, मीडिया वाले, फिर अभी 2019 तक yogi जी के लिए, मोदी जी के लिए, अमित शाह के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए तमाम वो बोले हैं, उसको पढ़ लो कोई। तो चलिए भाई, मोदी जी प्रधानमंत्री हैं देश के, आप बोल सकते हैं, उनके खिलाफ बोलिए। yogi जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, आप बोल सकते हैं, लेकिन आप उत्तर भारतीयों को कैसे मार सकते हैं? और जिन राम का आप दर्शन करने आ रहे हैं वो भी तो उत्तर भारतीय थे, तो उन्हीं के वंशजों की आप पिटाई करेंगे, कमज़ोर लोगों की पिटाई आप करेंगे और फिर उन्हीं का दर्शन करेंगे। तो ये मेरा स्वयं का विचार है कि उनको नहीं आना चाहिए। अब अगर आना चाहते हैं तो पहले वो माफ़ी मांगें।
ये जो विषय चल रहा है सर, लाउड स्पीकर और अजान वगैरह, हनुमान चालीसा, तो क्या लाउड स्पीकर मस्जिद से उतरना चाहिए, इसके समर्थन में है?
नहीं, लाउड स्पीकर चाहे मंदिर में हो, चाहे मस्जिद में हो, और चाहे प्रेशर हॉर्न हो, चाहे डीजे हो, ये ध्वनि प्रदूषण है और इसके कारण बहुत भारी मात्रा में एक्सीडेंट होते हैं, बहुत भारी मात्रा में लोगों का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। इसको इस नज़रिए से देखा जाए। और उत्तर प्रदेश के हमारे मुख्यमंत्री जी ने समाधान निकाला है कि लाउड स्पीकर ऐसा बजना चाहिए कि कैंपस के बाहर आवाज़ ना जाए।
हाँ सर, ये उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र में जो बीजेपी लाउड स्पीकर हटाने की मांग कर रही है सभी धर्म सभी जगहों से, तो विपक्ष बोल रही है कि ये इस्लाम पे हमला है।
नहीं नहीं, हर चीज़ को इस्लाम से जोड़ करके नहीं देखना चाहिए। अब विपक्ष जो बोले जिम्मेदारी से बोलना चाहिए। देखिए, ध्वनि प्रदूषण चाहे वो प्रेशर हॉर्न के रूप में हो, चाहे डीजे के रूप में हो, चाहे माइक के रूप में है, आज देश बहुत परेशान है।
और ये काम तो होना चाहिए। हम तो कहते हैं कि ये माइक बनते कहाँ से हैं, वहीं पर क्यों नहीं लगाम लगाई जाती? ये हार्न, प्रेशर हार्न बनते कहाँ से हैं, वहीं पर क्यों नहीं लगाम लगाई जाती? ये डीजे बनते कहाँ से हैं, हमको वहाँ से लगाम लगाना चाहिए। और यहाँ हमको लगता है कि किसी को कोई आपत्ति नहीं होगी, सब उसकी आवाज़ को कम करेंगे।
सर, संजय रावत शिवसेना जो है वो बोल रही है कि हम असली हिंदू हैं और ये बीजेपी वाले Raj Thackeray ये सब जो है ये नकली हिंदू हैं।
चलिए, वो उनका बयान है, वो उनका बयान है, उस पर क्या कहना है। वो भी हिंदू, हम भी हिंदू, अब कौन असली कौन नकली है तो बाद में देखा जाएगा।
वो बोल रहे हैं शिवसेना वाले कि बाबरी ढांचा जो है वो हमने गिराया, बीजेपी वाले नकली हिंदू।
<laughs> देखिए, ये बात तो झूठ है। जिस दिन विवादित ढांचा गिरा उस दिन मैं वहाँ पर मौजूद था और उसके लगातार एक महीना पहले से मौजूद था। सुबह 7 बजे से लेकर के रात 10 बजे तक मौजूद रहता था और उस दिन भी रात 10 बजे तक मौजूद था। सवेरे 7 बजे से लेकर के 10 मौजूद था। दूसरे दिन जब नरसिंहा राव के गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया है 4 बजे, तब तक मौजूद था। वहाँ ठाकरे परिवार का कोई सदस्य नहीं था। बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, ये आंदोलन स्थानीय साधु संत, विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, उनके द्वारा तैयार किए गए पूरे देश के करोड़ों राम भक्त, ये उनका आंदोलन था। हाँ, वैचारिक समर्थन जरूर रहा बाला साहब का और वैचारिक समर्थन रहा उस परिवार का, लेकिन फिजिकली समर्थन, फिजिकली वहाँ पर कुछ नहीं दिखाई पड़ा। मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोलता हूँ।
सर, Raj Thackeray उत्तर प्रदेश अगर आते हैं तो अगर बिना माफ़ी मांगते आते हैं तो उन्हें किस तरह से आप रोकिएगा?
कैसे आ जाएंगे भाई, ये महाराष्ट्र थोड़े है, यहाँ कांग्रेस थोड़े बैठी है कि आपको सिक्योरिटी दे देगी, आप यूपी वालों को पीटो, बिहार वालों को पीटो, झारखंड वालों को पीटो। देखिए, महाराष्ट्र जब पीट रहे थे तो उनको सुरक्षा कौन दे रहा था? कांग्रेस दे रही थी। मैं तो हर लोगों से कहना चाहता हूं कि जो ऐसे लोग जो समाज में जहर फैलाने का काम करते हैं, गरीबों को पीटने का काम करते हैं, पहले एक कानून बनना चाहिए, सबसे पहले इनकी सिक्योरिटी वापस लो, इनकी सिक्योरिटी वापस लो। Raj Thackeray साहब को क्या सिक्योरिटी दिया था कांग्रेस ने? और बाहर निकलना नहीं था उनको बम्बई से, एक बाउंड्री वाल है उसके बाहर उनको निकलना नहीं है। मध्य प्रदेश उनको आना नहीं है, झारखंड उनको आना नहीं है, यूपी उनको आना नहीं है। अब पहली बार आना चाहते हैं तो स्वागत है।
सर, बीजेपी एक आंदोलन घर वापसी की चलाती है, तो Raj Thackeray अगर घर वापसी करना चाह रहे हैं तो उन्हें घर वापसी करने नहीं दीजिएगा?
नहीं, माफ़ी मांगे, यही तो मैं कह रहा हूँ, माफ़ी मांगे, खेद व्यक्त करें। 2007 से लेकर के जो भी किया है, बड़ी लंबी लिस्ट है, तमाम लोगों की जान गई है। हमारे संत कबीर नगर के एक राय साहब थे, उनकी जान गई है, और ऐसे हजारों निकलेंगे। माफ़ी मांगो, आओ यार, हमारा देश तो मुगलों को समाहित कर लिया, डच को अपना लिया, फ्रांसीसियों को अपना लिया, अंग्रेज़ों को अपना लिया, तो Raj Thackeray तो अपने हैं, माफ़ी मांगो, आओ।